खेल कोई भी हो यदि उसे खेल की भावना से खेला जाए तो जीत निश्यती होती है चाहे खेल क्रिकेट हो, फुटबॉल हो या बॉडी बुल्डर बस किसी भी खेल को खेलने के लिए एक जुनूर मन में होना चाहिए 36 गड़ की राजधानी रायपूर में जिला इसतर ये बॉडी बिल्डर प्रतियोगिता हुई बॉडी बिल्डिंग एसोशियेशन के सचेव मानिक तामरकार ने कहा कि बॉडी बिल्डिंग के साथ साथ वेट लिफ्टिंग, पावर लिफ्टिंग और कुछती प्रतियोगिता भी रखी गई थी इस प्रतियोगिता में 200 खिलाडियों ने अपना प्रदर्शन किया कि इस प्रतियोगिता के खिलाडियों में से किसी ना किसी खिलाडी का उलम्पिक प्रतियोगिता में चैयन होगा अभी जो प्रतियुक्ता हो रही है वेट लिफ्टिंग में उसमें राज नान गाउं सर्गुजा बस्तर सहीत राज जी के तकरीबन 200 खिलाडी सामिल हुए हैं और इस प्रतियुक्ता का मुख्य उडश ये है कि टोकियो में 2024 में जो ओलम्पी के प्रतियुक्ता हो रही है इहीं बच्चों में से कोई राज जी के तथा देश का नाम रोसन करने के लिए ओलमपी के में मेरा अपना नहीं है इसके लिए दोस्त परिवार और गुरु ने मुझे पूरा सहयोग दिया जिसके कारण में यह है प्रतियोगिता जीज सका जिसके बाद अब आगे की तैयारी मैं जोर शोर से करूँगा जिससे प्रदेश के साथ साथ देश का नाम रोशन कर सकूँ अब ही मैंने जुन में जो बॉडी बिल्डिन कॉंपटीशन हुआ है उसमें मैंने 65kg करण में खेला है जिसमें मैंने अपने वेट करण में प्रतमिस्थान प्राप्त किया है और उसके साथ मिस्टर राजधानी भी जीता है इस मेहनत के पीछे इस मेहनत को मैं अपने आपको देना नहीं चाहूँगा इसमें मेरे गुरु देव जिनका नाम मुरली मनोहर वैशनव है और मेरे ट्रेनर अमित भीया और मेरे दोस्तों का भी हाथ है इसमें आपको बता दे कि बॉडी बिल्डिंग प्रतियोगता दो केटेगरी जूनियर और सब जूनियर में हुई जिसमें सब जूनियर में ग्यानेशुर ने प्रत्यमिस्थान प्राप्त किया ब्यूरे रिपोर्ट देश टीवी